नमस्कार दोस्तों, बिहाइंड the camera series के एपिसोड नंबर फाइव में हम बात करने वाले हैं साउथ फिल्मों के एक और दिग्गज director lokesh kanagaraj की। अगर साउथ फिल्मों को देखने का शौक रखते हैं तो पिछले कई दिनों से आपको इनका नाम बार-बार सुनने को मिल रहा होगा। बीते दिनों इन्हीं की डायरेक्ट की हुई फिल्म मास्टर ने खूब सुर्खियां बटोरी, जिसका एक रीजन था थलापति विजय और विजय सेतुपति का डेडली कॉम्बिनेशन, और दूसरी वजह थी डायरेक्टर सेक्शन में लिखा हुआ lokesh kanagaraj का नाम। Kaithi जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म देने के बाद से Lokesh Kanagaraj talk of the town हैं। इनकी बनाई हुई फिल्म Kaithi की जितनी तारीफ की जाए उतना कम है। फिल्म की स्क्रीन प्ले को इतना कसा हुआ रखा गया कि पूरी फिल्म के दौरान थ्रिल बना रहा। नाइट के सीन्स हो या ट्रक पर किया हुआ एक्शन, सब कुछ ए वन रहा। इन्होंने फिल्म की दो सिचुएशन को जिस तरह से पकड़ के रखा वो तारीफ के काबिल है। जेल के सीन हो या फिर रात के अंधेरे में किया गया ट्रक पर एक्शन, इन सभी सीन्स को इन्होंने इतनी ब्रीफली डायरेक्ट किया कि लोग इनके डायरेक्शन के फैन हो गए। अगर आपसे पूछा जाए कि lokesh kanagaraj की वो फिल्में बताइए जो कि उन्होंने Kaithi से पहले बनाई थी, तो शायद आप ना बता पाएं। लेकिन Kaithi फिल्म की सफलता इतनी बड़ी रही कि lokesh kanagaraj के पास बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स की लाइन लग गई। अभी इनकी much awaited movie Master release हुई ही है कि अब ये कमल हसन सर के साथ विक्रम मूवी लेकर आ रहे हैं। इसके अलावा Kaithi 2 पर भी काम चल रहा है। ये तो रहा इंट्रोडक्शन lokesh kanagaraj का। हम इस वीडियो में lokesh kanagaraj की वो बातें बताएंगे जो शायद आप नहीं जानते होंगे। इनकी उन फिल्मों पर चर्चा करेंगे जो अभी तक आपने नहीं देखी होंगी। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो के साथ बने रहें। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारी सीरीज बिहाइंड the cameras के अंतर्गत इससे पहले एटली कुमार, एस एस राजामौली, एस शंकर और वेट्री मारन जैसे दिग्गज डायरेक्टर्स के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया जा चुका है। अगर आपने उन वीडियोस को अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट आपको ऊपर आई बटन पर दी गई है, जिस पर क्लिक करके आप अपने पसंदीदा वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों lokesh kanagaraj का जन्म 14 मार्च साल 1986 को किनाटू कदावू कोयम्बटूर तमिलनाडु में हुआ। इनके माता-पिता के नाम और उनके बैकग्राउंड की जानकारी तो हमें नहीं मिल पाई, लेकिन इतना जरूर पता चला है कि ये कुल 3 भाई हैं, अरविंद, अश्विन और प्रशांत, जो कि बिजनेसमैन हैं। दोस्तों lokesh kanagaraj की primary schooling Vivek Vidyalaya, matric higher secondary school से पूरी हुई। इसके बाद इन्होंने P M H S Renigunta school से अपनी इंटरमीडिएट तक की पढ़ाई पूरी करी। आगे चलकर अन्ना यूनिवर्सिटी से इन्होंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। यहाँ से इन्होंने फैशन टेक्नोलॉजी में अपनी पढ़ाई पूरी करी। इसके बाद लोकेश ने P S G college of art and science से अपना एम बी ए कंप्लीट किया। लोकेश एक ब्रिलियंट स्टूडेंट रहे और इन्होंने पढ़ाई के हर फेज में टॉप किया। हालांकि फिल्म मेकिंग में भी इनका काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट था और ये इसी फील्ड में कुछ करना चाहते थे, लेकिन फैमिली प्रॉब्लम के चलते पढ़ाई खत्म होते ही लोकेश एक प्राइवेट बैंक में जॉब करने लगे। यहाँ पर इन्होंने अपने कैरियर के चार से पाँच साल लगा दिए। इसी दौरान इनको कॉर्पोरेट शॉर्ट फिल्म कंपटीशन के बारे में मालूम पड़ा। ये फिल्म मेकिंग का कंपटीशन था। क्योंकि लोकेश को बचपन से ही इस फील्ड में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट था, इस बार इन्होंने अपने पैशन को फॉलो किया और इस कंपटीशन में हिस्सा ले लिया। दोस्तों, इस कंपटीशन के जज थे जाने माने डायरेक्टर कार्तिक सुब्बाराज, जिन्होंने पेट्टा, पिज्जा और मरकुरी जैसी फिल्मों को डायरेक्ट किया है। इसके अलावा आने वाले समय में ये धनुष के साथ जगह में थंडीरम फिल्म को लेकर आ रहे हैं। इस कंपटीशन के लिए लोकेश ने कालम नाम की एक शॉर्ट फिल्म बनाई। दोस्तों, लोकेश की शॉर्ट फिल्म कार्तिक सुब्बाराज को पसंद आई और उन्होंने लोकेश को काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट किया कि उन्हें फिल्म लाइन में आना चाहिए। इसी के साथ कार्तिक सुब्बाराज ने लोकेश की शॉर्ट फिल्म को अपनी फीचर फिल्म अवियल में भी इंक्लूड किया। अब लोकेश पूरी तरह से श्योर हो गए और उन्होंने फिल्म डायरेक्ट करने का सोचा, लेकिन डायरेक्टर बनना इतना आसान कहाँ होता है कि कोई भी आपको फिल्म दे दे और कह दे डायरेक्ट कर लो। इन्होंने अपना दिमाग लगाया और एक कहानी लिखी। सही मायने में एक अच्छे डायरेक्टर की पहचान यही है कि वो खुद की लिखी हुई फिल्म को डायरेक्ट करे। Lokesh Kanagaraj ने जितनी भी फिल्मों पर काम किया है उन सब की कहानी उन्होंने खुद ही लिखी है। साल 2017 की फिल्म मानागारम lokesh kanagaraj की एज अ डायरेक्टर पहली फिल्म रही। इस फिल्म के लिए इन्होंने काफी धक्के खाए। बड़े-बड़े प्रोडक्शन हाउसेस ने इस फिल्म को प्रोड्यूस करने से साफ तौर पर मना कर दिया। At the last Potential Studios ने इस फिल्म में अपना इंटरेस्ट दिखाया। फिल्म के लिए मात्र चार करोड़ का बजट अलॉट किया गया। फिल्म ने बारह करोड़ की कमाई करी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही और lokesh kanagaraj को भी बेस्ट डेब्यूटेंट डायरेक्टर का विजय अवार्ड मिला। फिल्म की सक्सेस से भी ज़्यादा एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट रही थी वो थी फिल्म को मिला क्रिटिकल अक्लेम। रजनीकांत से लेकर कमल हसन जैसे दिग्गजों ने फिल्म की तारीफ करी। फिल्म की सफलता ने lokesh kanagaraj पर भरोसा और बढ़ा दिया। उसी प्रोडक्शन कंपनी ने लोकेश के दूसरे प्रोजेक्ट को भी फाइनेंस किया। फिल्म का बजट था पच्चीस करोड़। फिल्म को दिवाली के दिन पर रिलीज किया गया, जहां लोकेश अपनी फिल्म को लेकर इतना ज्यादा कॉन्फिडेंट थे कि उन्होंने फिल्म को थलापति विजय की फिल्म बिगिल के सामने उतार दिया। जहां बिगिल सुपरहिट रही, वहीं Kaithi डबल ब्लॉकबस्टर। फिल्म ने सौ करोड़ से ज्यादा की कमाई करके दिखाई और lokesh kanagaraj के डायरेक्शन की खूब तारीफ हुई। फिल्म की सफलता ने lokesh kanagaraj को लाइमलाइट में ला दिया। जितने भी लोगों ने Kaithi फिल्म देखी, उन्होंने फिल्म के डायरेक्टर को जानने की कोशिश जरूर करी। फिल्म में कई सारे ऐसे सीन थे जिन्हें डायरेक्ट करना आसान बात नहीं थी। एक तो रात, ऊपर से जंगल के बीचों बीच बड़े-बड़े ट्रक्स में चेजिंग शॉट लेना कोई आसान बात है। फिल्म की कहानी में भी दम था और कहानी भी lokesh kanagaraj की थी। इस एक फिल्म ने लोकेश को वो स्टारडम दिया जो अच्छे-अच्छे डायरेक्टर को दस-दस फिल्में डायरेक्ट करके नहीं मिलता। अब लोकेश को बड़े-बड़े एक्टर्स की फिल्मों के ऑफर आने लगे। दोस्तों, लोकेश की तीसरी फिल्म रही मास्टर, ये भी लोकेश की खुद की लिखी हुई कहानी थी और इस बार फिल्म का बजट 135 करोड़ रखा गया। इस फिल्म में तमिल के सुपरस्टार थलापति विजय को कास्ट किया गया। दोस्तों, लोकेश ने कभी नहीं सोचा होगा कि उनकी पिछली फिल्म Kaithi का जिस एक्टर के साथ क्लैश हुआ वे अपनी अगली फिल्म में उसी एक्टर को डायरेक्ट करेंगे। बहरहाल ये फिल्म 13 जनवरी 2021 को रिलीज हुई। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 300 करोड़ से ज़्यादा की कमाई करी और ये फिल्म सुपरहिट रही। हालांकि फिल्म अपनी लंबाई के कारण कई जगह मात जरूर खाई, लेकिन लोकेश ने यहाँ भी फिल्म को काफ़ी यूनिक तरीके से शूट किया। आने वाले समय में ये कमल हसन सर के साथ विक्रम फिल्म लेकर आ रहे हैं और इस फिल्म की कहानी भी खुद लोकेश ने ही लिखी है। इसके अलावा लोकेश इस समय अपनी ब्लॉकबस्टर फिल्म Kaithi के सीक्वल पर भी काम कर रहे हैं। बात करें इनके मैरिटल स्टेटस की तो मैं आपको बता दूं इनकी शादी 8 जनवरी 2012 को ऐश्वर्या जी से हुई थी। इस शादी से इनको एक बेटी है जिसका नाम है अद्विका लोकेश। तो दोस्तों, ये रहा lokesh kanagaraj पर हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो। आपको lokesh kanagaraj की कौन सी फिल्म सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस डायरेक्टर के बारे में जानना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।